स्वागत है आपका खुशियों के त्यौहार में। यहाँ हम त्यौहार की तैयारी से पूजा की थाली तक का सफ़र पूरा करेंगे। आज की वीडियो में जानिए माँ स्कंद माता की पूजन विधि, मंत्र, व्रत कथा, कौन से फूल चढ़ाएँ और क्या भोग लगाएँ। साथ ही जानिए आज कौन से रंग के कपड़े पहनने से माँ होंगी प्रसन्न। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफाई करना ना भूलें। इससे हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचेगी। वीडियो पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना ना भूलें दोस्तों। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चैत्र नवरात्र के पांचवें दिन माँ दुर्गा के पंचम रूप माँ स्कंद माता का पूजन होता है। धार्मिक मान्यता है कि स्कंद माता की आराधना करने से भक्तों की समस्त प्रकार की मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं। संतान प्राप्ति के लिए स्कंद माता की आराधना करना लाभकारी माना गया है। माता को लाल रंग प्रिय है, इसलिए इनकी आराधना में लाल रंग के पुष्प जरूर अर्पित करना चाहिए। माँ स्कंद माता का स्वरूप। माँ स्कंद माता की गोद में भगवान स्कंद बाल रूप में विराजित हैं। स्कंद मातृ स्वरूपिणी देवी की चार भुजाएँ हैं। माँ का वर्ण पूर्णतः शुभ्र है और कमल के पुष्प पर विराजित हैं। इन्हें विद्यावाहिनी दुर्गा देवी भी कहा जाता है। आइए दोस्तों जानते हैं कैसे करें पूजा। सबसे पहले माँ स्कंद माता को नमन करें। पूजा में कुमकुम, अक्षत, पुष्प, फल आदि से पूजा करें। चंदन लगाएँ, माता के सामने घी का दीपक जलाएँ। माँ को केले का भोग लगाएँ। मंत्र सहित माँ की आराधना करें। माँ स्कंद माता की कथा पढ़ें या सुने। माँ की आरती गाएँ और अंत में प्रसाद ब्राह्मण को बांटें। आइए दोस्तों जानेंगे स्कंद माता की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार कहते हैं कि एक तारकासुर नामक राक्षस था, जिसकी मृत्यु केवल शिवपुत्र से ही संभव थी। तब माँ पार्वती ने अपने पुत्र भगवान स्कंद को युद्ध के लिए प्रशिक्षित करने हेतु स्कंद माता का रूप लिया और उन्होंने भगवान स्कंद को युद्ध के लिए प्रशिक्षित किया था। स्कंद माता से युद्ध प्रशिक्षण लेने के पश्चात भगवान स्कंद ने तारकासुर का वध किया। माता स्कंद माता का स्तुति मंत्र। या देवी सर्वभूतेषु माँ स्कंद माता रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। आइए दोस्तों जानेंगे पांचवें दिन माँ स्कंद माता की पूजा में भोग क्या लगाएं। माता स्कंद माता को केला प्रिय है, इसलिए नवरात्रि के पांचवें दिन भोग लगाते समय विशेष रूप से केले का भोग लगाएं। इससे माता की कृपा पूरे परिवार पर बनी रहती है और आजीविका में विकास मिलता है। लोग अपने अपने क्षेत्रों में तरक्की हासिल करते हैं। नवरात्रि के पांचवें दिन माँ दुर्गा के स्कंद माता स्वरूप की पूजा की जाती है। माँ स्कंद माता को पीले रंग अति प्रिय है। माता रानी को इस दिन पीले रंग का पुष्प अर्पित करना चाहिए। नवरात्रि के पांचवें दिन माँ स्कंद माता को समर्पित होता है। इस दिन सफ़ेद रंग पहनना उत्तम माना जाता है। इससे माँ प्रसन्न होती है।
उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। बाकी दिनों की पूजा कैसे करें उसके लिए हमारे साथ जुड़े रहें। यहाँ तक बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। जय माता दी।